हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वेज मसाला maggi recipe. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर मेरी ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। तो चलिए दो मिनट वाली मैगी को दस मिनट में बना के तैयार करते हैं। इसके लिए मैं सबसे पहले एक पैन चढ़ा रही हूँ, उसमें वन टेबल स्पून जितना मैं मस्टर्ड ऑयल डाल दूँगी। ऑयल के अच्छे से जैसे ही हीट होते ही मैं इसमें दो लहसुन की कली डाल रही हूँ, बिल्कुल लंबा लंबा चॉप किया हुआ। तो ये देखिए, अब लहसुन को हमें कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेना है। इसके साथ ही मैं इसमें Onion डाल दे रही हूँ एक, वो भी लंबा लंबा स्लाइस में कट किया हुआ है तो वो मैं डाल दे रही हूँ। और Onion को बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, बस थोड़ी देर के लिए ही कुक करना है ताकि उसमें हल्का सा ट्रांसलूसेंट कलर आ जाए। और इसके साथ ही मैं एक मिर्ची डाल रही हूँ, जो कि ना तो बहुत ज़्यादा तीखी है नहीं बहुत कम तीखी है। तो मैं एक मिर्ची डाल रही हूँ और थोड़ा सा गाजर डाल रही हूँ, वो भी लंबा लंबा स्लाइस में कट किया हुआ। तो सारे चीज़ों को मैं डाल दे रही हूँ। जैसे ही हल्का सा सौटे हो जाए मैं इसमें बीन्स डाल रही हूँ। बीन्स, मटर कुछ भी आप डाल सकते हैं, जो भी आपकी पसंदीदा वेजीज हो वो सब आप इसमें डाल सकते हैं। जो नहीं पसंद हो उसे आप स्किप कर सकते हैं आराम से। अब इन सारे चीज़ों को चलाते हुए हमें थर्टी परसेंट कुक कर लेना है। इसके साथ ही मैं इसमें बस हल्का सा हल्दी पाउडर डाल दे रही हूँ। आप चाहे तो नहीं भी डाल सकते हैं क्योंकि ये बिल्कुल ऑप्शनल है। और इसके साथ ही मैं इसमें जीरा पाउडर भी डाल रही हूँ, ये भी बिल्कुल ऑप्शनल है क्योंकि ये मसाला मैगी है तो इसलिए मैं हल्का सा मसाला इसमें दे रही हूँ। अगर आपको पसंद ना हो तो आप टोटली इसे स्किप कर सकते हैं। तो इसके साथ ही मैं लंबे लंबे स्लाइस में कट किया हुआ इसमें कैप्सिकम एंड Tomato डाल रही हूँ। तो ये देखिए सारे चीज़ों को मैं डाल चुकी हूँ। अब हमें अच्छे से इसे कुक करना है ताकि ये बिल्कुल हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। बहुत ज़्यादा इसे हंड्रेड परसेंट अभी नहीं करना, बस फिफ्टी परसेंट हमें सारे वेजीज को कुक करना है। तो सारे चीज़ों को ऐसे ही चलाते हुए मैं कुक कर लूँ। आप चाहे तो ढक भी सकते हैं, मैं यहाँ पे अभी ढक नहीं रही हूँ। और एक्स्ट्रा नमक डालने की ज़रूरत नहीं है, जितने आपने वेजीज डाला है बस उसी अकॉर्डिंग सॉल्ट डाल दें। तो ये देखिए हमारा जो ये वेजीज है बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है। तो अब मैं कर रही हूँ क्या कि इसमें पानी डाल दे रही हूँ। मैं यहाँ पे दो पैक मैगी बना रही हूँ, इसलिए मैं दो ग्लास जितना पानी डाल रही हूँ। ये छोटा सा ग्लास है तो मैं इसे दो ग्लास पानी डाल दे रही हूँ। और इसे ढक के या फिर वैसे भी आप चाहे तो बॉयल आने के लिए छोड़ सकते हैं। जैसे ही इसमें अच्छा सा बॉयल आ जाए तो हम करेंगे क्या कि मैगी डाल देंगे। अगर आपको पसंद हो बहुत लच्छे वाली मैगी तो आप बस ऐसे ही इसे डाल के छोड़ दीजिए। मैं यहाँ पे इसे तोड़ के डाल रही हूँ। यहाँ पे फ्लेम को हमें बिल्कुल लो टू मीडियम कर लेना है और ढक लेना है। हाँ, अगर आपको यहाँ पे लगे कि पानी इसमें कम है या फिर कुछ भी, तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं कोई भी चीज़। तो देखिए मैगी जो है वो आराम आराम से कुक हो रहा है। तो मैं एक बार इसे चेक कर ले रही हूँ और फिर से मैं इसे ढक के छोड़ दूँगी। थोड़ी देर बाद फिर से इसका कवर हटा के मैं इसमें मैगी मसाला डाल दे रही हूँ। मैगी मसाला के डालते ही इसका, इसकी जो खुशबू है वो भी चेंज हो जाएगी और इसका जो कलर है बिल्कुल वो भी चेंज हो जाएगा। तो मैं मैगी मसाला डाल के और एक बार अच्छे से फिर से इसे चला ले रही हूँ ताकि इसका मसाला जो है आपस में मिल जाए। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें फिर से इसे ढक देना है। इस बार मैं तीन मिनट के लिए ढक चुकी हूँ और ये देखिए जो हमारा मैगी है वो अच्छे से बन के तैयार हो चुका है। ये हल्की हल्की सी जो ग्रेवी आपको दिख रही है, जैसे ही आप गैस के फ्लेम को ऑफ करेंगे वैसे ही ये आराम से पूरा सेट हो जाएगा। तो देखिए कितना अच्छा पूरा वेजीज भी ऊपर से दिख रहा है और मैगी अभी से ही बहुत डिलीशियस दिख रही है। तो अब मैं यहाँ पे कर रही हूँ कि फ्लेम को बिल्कुल ऑफ कर दे रही हूँ और मैं अब चलती हूँ इसे आपको सर्व करके दिखाने। तो बहुत ज़्यादा जल्दी में ये मैगी भी बन जाता है और बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है। तो आप लोग एक बार इसे ट्राई करके ज़रूर से देखिएगा। फ्रेंड्स, अगर मेरी ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए।
अब मैं थोड़ी सी इसकी गार्निशिंग कर दे रही हूँ हरे धनिए पत्ते से। तो ये देखिए, देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है ना, बहुत ही टेस्टी ये बना भी है।
I hope कि आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी हो। आप लोगों को कैसी लगी ये रेसिपी मुझे कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोग भी बनाइए, खाइए एंड इन्जॉय कीजिए। मैं आपको इसे पास से दिखा रही हूँ कि ये कितना अच्छा यम्मी बना है। तो चलिए फ्रेंड्स, thanks for watching.